मन्च पर विराजमांग, पंजाबी विश्विजाले के कुल गुरू, प्रोफेसर अर्विन, प्रोफेसर मम्ता, प्रोफेसर हैनियर पोर, और चंद्रा जीत सिंग्धी. इस हौल में बैठे शिक्षकों, विद्यार्पियों, मित्रों, दोस्तों, आज का विश्विज़ है हमारे कॉमन फ्यूचर से संबन्द रखता है। इस रिष्विज़ने को और खास कर पंजाबी रिष्विज़ने की अनेसिस लिकारे को बनाई दिना जाता है। यह जो 24th century है, यह तूफानों की century है। यदि आप पिछले 6-7 महिनों में देखें, तो भारत पे कितने तूफान आये हैं। समुद्र का उफान, गरम हवाओं का तुफान, बाढ़, तुखाण, यह सब जो दिजास्तर है। यह क्यों आ रहा है। क्योंकि भागतिय जीवत पद्दती में प्रकर्ति को देखने का जो नदर्या था। प्रकर्ति की जो समझ थी, वो समझ प्रकर्ति के आत्मिक रिस्तों से दूर जाकर, संसलेस साइन्स और कॉंशस्टनेस और कंसर्नलेस इंजिनिरिंग और टेक्नलोजी की तरफ जब मूव होने लगी, तो हमारी टेक्नलोजी और इंजिनिरिंग हमें मैक्सिमम यूज और प्रकर्ति को भूल कर, अपने भगवान को भूल कर, केवल प्रकर्ति से लेने का तक्नीक और इंजिनिरिंग में बड़ी से बड़ी रिसर्च, गहराई से बड़े काम करने लगते हैं, तो प्रकर्ति के साथ हमारे जो रिस्ते होने चाहिए उनको भूल जाते हैं, दोस्तों आप जानते होने कि भारत के लोग जब तक अपने भगवान को जानते और पैचानते थे, तब तक उनके विष्टे प्रकर्ति के साथ ब्रेम के थे, बगवान का मतलब क्या, बगवान किसी मंदिर में और गुरुद्वारे में और गिर्जागर में नहीं रहता है, बगवान तो हिंदी और संस्क्रिक में एक सब्द है, भै से भूमी, गैसे गगान, स्पेस, गैसे वायू, एया और ऑक्सिजन, और से अगनी, सूरज, और ने से नी, यह जो फाइल एलिमेंट है, इन फाइल एलिमेंट से हम इस प्लैनेट को, इस प्रमांट को निर्मित मां बनाते हैं, इसलिए हमारा रिष्टा इस नेचर के साथ अलग से नहीं था, हमारा रिष्टा इस नेचर को एक्स्वाइट करने का नहीं था, बल्कि इस नेचर के साथ जीने का था, जब तक भाग दिये, इस नेचर के साथ जीते थे, तब तक भारत की परियावन आश्का प में हिंधी आपको समझ में आ आ अो एक ही डिले कि मैः चाले अपर जाले कि अप्रजाले पुल पाता क्योंकि फुर्वत प्रिया भार्शा है बहुत हुआख ट्राइख में दाता हुए पर बोलने में थोड़ी मुश्किल होती है, इसलिए मेरी लिमिटेटर है कि मैं इपनी दाथ रख सकते हैं। दोस्तों, मैं इसना करना चाहता है, कि अभी भी वक्त है, कि भारत का कुछ बिगड़ा नहीं है। अभी मीं हम अपने एको सिस्टम को रिवाइब कर सकते हैं। को समझना होगा कि वह अपनी लाइश में यदि अलेसन्स का वालेश है तो इस नेचर को वह कैसे देखता है, इस नेचर को देखने का नजर्या उसका क्या है, इस नेचर में उसका जो लाइजी स्टाइल है, वो इस नेचर सबसे पहले सबढब होगे हैं सबसे पहले जानना होगा जदि आप्त करना चाहते हैं ज़िए आप शीश्टम को रिवाइब करना चाहते हैं यदि आप ecosystem को originate करना चाहते हैं तो आपका entry point है आपका life style आपके life style में आपकी प्रकत्री को देखने का धजरिया चाहे दोस्तों 1974-75 मेरी age तुम्हारे इत्ती ही थी इस हौल में बैठे जो विद्यार्थी हैं उत्ती ही मेरी age थी तब जहां मेरा जरम हुआ वहां गंगा और यम्ना का खूब पानी था इसलिए पानी का प्यार मैं नहीं जानता था मेरे वेवार में पानी का प्यार नहीं था जब मैं अपनी college में गया तो भी में कुछ पानी औ नहीं है लेकिन जब मैं government of India में 1980 में जैपुन मेरा पॉंस्ट्रिव हुआ तो चापार साल मैंने देखा कि राजिस्तान के लोग पानी को कैसे देखते हैं उनका पानी का नजरिया क्या है उस नजरिये से मुझे लगने लगा कि अरे यह जो नजरिये का फर्क है गंग्डा लगना के बीच के लोगों में यहां पानी पर्यात है और जिनके पास पानी नहीं है उन दोबों की नजरों में क्या फर्क है पानी को वह कैसे देखते हैं और जोने का देखने का घुजरिया क्या है इसलिए सबसे पहले एनसेस के वॉलिंजर्स को वो फुब क्या है उनका किस तरह की काम में मन लगता है उनका वो मन कि वॉलेंट्री एक्टिविटी में किस तरह से मूव करता है वो एनसिस की जो फीम है एनसिस का जो वीजन है उसको अपने वीजन के साथ कैसे को रिलेट करते हैं यह जब हम अपने आपको समझ लेंगे तब हम एनसिस को अपने जीवन का हिस्सा बना के फिर अपने इको सिस्टम के साथ मर्ज कर सकेंगे दोस्तों जब मैं राजिस्तान गया और भारत सरकार्ट की नोपी चोग के मैंने जो सबसे चैलेंजिंग जगह थी राजिस्तान की जहां पर लोग बे पानी होकर उजड गए थी जिनके पास अपने जीवन को चलाने के लिए पानी नहीं नुदूर था वो सब इलाके बे पानी होंके उजड गए थे और जो बूरे लोग वहां बचे थे उनको नाइट ब्लाइडनेस नाम की डिजीज थी नाइट ब्लाइडनेस का मतलब होता है कि जब माल लुकेशन होता ह या अर्विटमिन एक ही कमी होती है शरीर में तो शाम के वक्त दिखना बंद हो जाता है दिखता नहीं है मैं जैसा मैंने कहा कि मैं पढ़ाई से डॉक्टर था तो मैंने उनका इलाज सुरू किया और इलाज करने के बाद जब वो लोग ठीक हो गए तो उनमें से बूरे गाओं में जाके लोगों से सीखने के लिए स्तयार है क्या तुम जो कॉलिज में यूनुस्टी में किताबों में पढ़ते हो उसी पढ़ाई को उनके उपर जाके ठोकते हो ना इसलिए तुम्हारा दुडाओ गाओं की उस कबनिटी के साथ बहुत डिफिकल्स होता है जक्त अब करें इंगे मेरी उम्रे 421 में उसकाु नाम था मांगू का कर नेका वराज ऑब हूप तूदा के हुला अब कर Seahener अब तो अदमी का हिलाज है अब तो धर्दी का हिलाज हुआ को भा आर्य हुआ रतोल् sack करे निकिर्का इख निकर्षव छिंड़ है तो यहां एना प्र आएगा हर्याली आएगी गाइभैस आएगी दूद होगा दूद पिएगे तो अपने आप अगले लोग रतों दी रोग से अग्रेसिट नहीं होगे नोगा करने मेरी जो जूदिकी बढाई थी उसके डीर रर्मिंग की पहले दिन और दो दिनों में उन्होंने मुझे मेज दो भीकामिर की दो दिन में और यूनुस्टि करसकी एक दिन में एक पीय चो जो कि तुम्हें सीथिशा पादी होती है सिख्षा को सिख्षा को इनफ्रमिशन के जन्जाल से सुरू होती है फिलिप लिखता है को चाहिए ने के बाद में लगा देते हैं काम भी नहीं करते हैं लेकिन मेरे तिछर ने मेरी दो दिन में पीएज़डी कैसे कंप्रीट की NSS के विद्यास्थों को समद लेना चाहिए जिनको तुम अंपड कहते हो जिनको तुम इलिटरेट कहते हो जिनको तुम अग्यारी कहते हो वो लोग किस तरह का ज्यान रखते हैं उनके पास आपके वर्ड नहीं है आपकी मिलस्टी में जो वर्ड आप अपनी वॉकपलरी में यूज करते हैं वो गाओं के एंपड लोगों के वर्ड नहीं हो सकते हैं पहले दिन उसने मुझे जीयो हाइड्र साइंस में मेरी पीच्डी कम्लीट की पुराने जमाने में चबड़े के चरस होते थे जिससे मोट कहते थे कुए से पानी निकालने के लिए उस मोट में बैठाके 500 फिट गहरा कुवा जो सूखा था जिसमें पानी नहीं था उसमें में पड़क दिया और पांच मिनिट के बाद निकालके मुझे से पूछा तरहे कुए में काई देख रहे हैं मैंने का काका यह कुए में तो ऊपर से निचे ताइंश है उसको जियो हाइड्र साइंस में कहते हैं कंफाइंड वर्टिकल फैक्चर है हमारी लोकल भाशा में उ ड्ति के प्रेंट का पानी सूरज से बचाना है राजस्तान में सबसे बड़ा पानी का सूरज होता है तो सूरज की सूरी कैसे रोखने तो पहली पीएस normals की सूरज ताइन सर्च है ना वठे तु बांध बना देला तो धर्ती के ऊपर पाड़ी को नहीं रहला नीचे चला जाला वो एवोपरेशन नहीं होगा धर्ती में वाटर रिजर्ब बैंक जो भी वहां के एक्यूफुर है वो रिचाग होके एक वाटर बैंक बना देंगे और उससे फि पानी जहां बरसता है वहां दोड़ कर चलता है उसको रेंगना सिखा दो जब रेंगने लगे तो पकड़के धर्ती के पेट में बैठा दो फिर उसको सूरज की नजर ना लगेगी वो उड़ेगा नहीं जब तुम्हारे बुरे दिन आएं जब धर्ती पे अकाल पड़े त जला लो यह थी जियो हाइड्रो साइंस की दूसरे दिन नैचुरल इंजिनरिंग में हमारा अरावली का दिजन है वो सैमी एरिट जोन है तो उपर जब पानी बरसता है तो छोटी-छोटी ड्रेंड नीचे की तरफ आती है तो जहां से वो रिज लाइन सुरू होती है वहां हो मुझे ले गया और गाओं की 10-15 बूढ़े लोग बूढ़ी लुगाईयां साथ लेके हम उपर गए तो जहां पर उपर से पानी बरसता था जहां जेंटिल स्लोप थे उसने कहां वहां सीधी इस्ट्रक्शर बना दे ऐसी और जहां इस्तीप स्लोप थे वहां कॉंवेक्स इस्ट्रक्शर बना दे और जहां नेचुरल डिप्रेशन था वहां कौन के इस्ट्रक्शर बना दे तो जो नेचुरल इंजिनरिंग थी विदाउट सिमेंट, कॉंक्रीट, आइरन, इस्टील हमने 40-50 फिट हाइट के डैम बनाए और पिछले 40-40 सालों में एक नहीं ठुका जब कि उसलाके में सरकार के बढ़े पहली बारिश में बैल आते हैं, साइट से निकल जाता है जब सरकार बनाती है, सरकार का इन चीजें बनाता है, तो जहां मिक्ती और पक्थर का जोड होता है, वहां के पानी निकल के रास्ता बना लेता है, वो डैम डिपन्ट हो जाता ह हमारा नहीं कुछा हमने 13,800 बनाए अब तक जिसके कारण भारत की धर्ति पधं 13 नदियों को रिजुनेट कर सके जो मर गई थी सूप गई थी 17 लाख युवाओं को वापस रिवर्स उनके खेती के काम में लगा सके जिस जमाने में हमने काम सुरू किया था तब हमारे गाओं की ओड़ते गीत गाती थी जिराध्यान से सुन लेना ये जो क्लाइमेटलोजी पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले प्रोफेसर्स हैं उनके लिए ये गीत है बादल तो आते हैं हर साल मेरे गाओं में पर रूट कर चले जाते हैं कहां मैं नहीं जानती जबसे बादलों ने रूट न शुरू किया मेरा जवान बेटा और मेरे बेटे की पहुबी रूट कर दिल्ली चले गए अब न जानें वो दिल्ली में कहां रहते होंगे मेरे खेत में पाने नहीं, कुवे में पाने नहीं और मेरी जंदग्यानी में तनाई है इन्होंने मिलके पानी को रूखने का काम सुरू किया बारे साल के बाद दूसरे कीट गाने आने लगे अब बादल आते हैं मेरे गाओं में रूठते नहीं है वो बरसते हैं मेरी जमीन पर पानी आ गया है मेरे कुवे में मेरे खेतों में हर्याली है मेरा बेटा और बहु भी लॉट आए हैं गर करते हैं खेती मेरे खेट की हर्याली अब बन गई है मेरे जीवन की खुशाली अब यह जो प्लाइमिल लॉदी की भाषा है उस भाषा में तो इसका एक सब्स नहीं है ना एक कैलकुलेशन है इसी में से हम समझ सकते हैं कि हमारे इस प्लाइनेट पर चार तरह की हीट है सूरज से निकलने वाली रेड हीट जब समुद्र के उपर पड़ती है तो समुद्र के खारे पानी को डीसलिनेट करके ब्लू हीट में चेंज हो जाती है ब्लू हीट का मतलब है बादल और उस बादल में जो गैस है वो है वो जो गैस है वो हमेशा ग्रीन हीट की तरफ जाती है ग्रीन हीट कहा होती है ग्रीन हीट होती है जंगलों में और हव्याली में जो सूरज की गर्मी आती है वो पत्तियों से ट्रांस अपरेशन करके नीचे के मौश्य को ऊपर अट्मोस्वेयर में लेके आती है वो जो अट्मोस्वेयर का मौश्य है वो माइक्रो क्लाउड फॉर् आगे और जब माइक्रोक्लाउटत में मिलते हैं तब बारी तो अभी हैता पर तीन हीट परी रेड़ ही शुरत से आती है वह वह जब नंगी-धर्जी पर पढ़ती है तो रही ही पर ही होती है यह कि यहादि वह समुद्र के उपर होती है तो तो समुद्र के खारे पानी को मीठा करके बिलू हीट में बदल जाती है वो यदि जंगल के उपर पड़ती है तो जंगल से ट्रांस अपरेशन और ओटू का उच्सरजन करके वो ग्रीन हीट बन जाती है हीट का सोर्स तो केवल सूरज है लेकिन ये हीट अपने करेक्टर को बदलती है जब ये ब्लू हीट और ग्रीन हीट मिलते है तो वर्सा होती है और वो जो वर्सा का पानी है वो मिट्टी में मिलकर मिट्टी में जो भी कुछ सीर्ट से है जो भी कुछ रूट स्टॉक से है वह स्जोने होने लगते हैं के वह है एको सिस्टम का व्युमिदी जब आपцы नेचर को उसकी जो अपिन ताकत सब्सकों करने का रिभाइप कर देका एक सब्सक्राइश करते हैं तरही को सिस्टम होता है एको सिस्टम डवलखもता है तो ये नेचर में हमने किसी एक दो गाउं में नहीं एक हजार तीन सो गाउं में ये काम किया दस हजार शस्क्राइब किलोविटर जमीन पर जो भारत सरकार के रिकोर्ड में 1980 में डाट जॉन लिखी थी अभी वो वाइट जॉन हो गए अभी वहाँ बादल आते हैं बरस पे हैं और जहां खेटी नहीं होती थी पसुपालन नहीं होता था अभी वहाँ के जवाँ लड़के खेटी भी करते हैं और पसुपालन भी करते हैं पानी के बिना खेती होगी क्या पानी के बिना फसुपालन होगा क्या पानी के बिना नदी बहेगी क्या दोस्तों मैंने आपसे कहा कि इको सिस्टम को जब हम नेचर के साथ जोड़ के देखते हैं तब दुनिया के किसी भी आप धर्म को देख लें जो इस प्लाइनिक पर है यह सारी के सारे धर्म प्रकर्ति के चारों सार घूंते हैं नेचर के चारों तरब कुद्रत के चारों तरब आप गुरु वाणी को देखिए ना सम्मान के सेज़ देखिए गुरु वाणी की जो अदेश और संदेश है गुरु नानक में जो अपने लोगों को दिये वो सब प्रकर्ति के कुद्रत के सम्मान की बूली है सम्मान की भाशा है कि जब कोई धर्म बनता है तब वो प्रकर्ति के सम्मान के साथ बनता है जब धर्मों के संगठन बनने लगते हैं तो वो सत्ता की दलाली में जुच जाते हैं फिर पिर सारवाज धर्म के काम करने लगते हैं धर्म तभी तक जीवित रहता है जब तक उसका कोई अपना संगठन नहीं होता। यह जो धर्म के नाम पर संगठन बनते हैं यह सबसे खतनाक होते हैं। दोस्तों मैं आपसे इतना कहना चाहता हूं कि यदि आप अपने धर्म को इस इको सिस्टम, इको रिवाइबल, इको रिजुमिनेशन के साथ जोड़ के देखेंगे तो आपका धर्म आपको बहुत तारी सिक्षा आपके जीवन में दे देगा। जैसे मैंने कहा भगवान जब तक हम इस भगवान को जानते और पहचानते थे। भैसे भूमी, गैसे गगन, वैसे वायू, आज से अगनी और नैसे नीः। जब तक हम इस भगवान को जानते थे भारत के लोग तब तक हम नीद, नारी और नजी को नारायन मानते थे। नारायट मानने का मतलब आपको माखने क्या है नारायट मानने का मतलब है सम्मान केवल सम्मान हिहां हम उसका नीट मंए लाइस वोडर जल नारी माने इस्थ्री वूमन और नेजर जो नवी लायज को क्रिए leverage कर सके न tree माने creator, नया जनम देने वाली का, और नदी के, life के all flow, civilizational flow, cultural flow, spiritual flow, financial flow. अरे पंजाब के पास यह जादा आराज पسم पैदा होता है, niin क्यों होता है? क्या पंजाब की नदीह के तिना पंजाब पिंजाब को सकता है? तो तो all financial flow related with the river, तो भारत के लोग जब तक नीर, नारी और नदी का सम्मान करते थे तब तक दुनिया को सिखाने के लायख थे हम हिंदुस्तान के लोग दुनिया के लोग दुनिया को सिखा सकते थे ग्लोबल टीचर थे आज हम ग्लोबल टीचर नहीं बचे तो इसका मतलब क्या इसका मतलब ये ही कि हम अपनी एकोलाजी को अपने एकोसिस्टम को अपनी नेचर को अपने क्लाइमेट को बहुत इग्नोर कर रहे हैं दोस्तों ये इग्नोर करने की जो गल्तिया की है वो मेरी उमर के लोगों ने की है मेरी उम्र के जित्ते लोग हैं मैं जब तुम्हारी उम्र का था तब भारत की किसी भी नदी का पानी उठागे पी सकता था आज मैंने तुम्हारे लिए एक भी नदी इस दर्थी पर ऐसी नहीं जोगी जिसका पानी उठागे आप पी सके तो यह गल्तिक इसने किए, कॉन है कल्ब्रिब? मेरी उम्र के लोग हैं. क्योंकि उन्होंने जब वो अच्छा काम कर सकते थे, जब वो अपने प्रकर्टि को प्यार करके, अपनी नद्वियों को अपनी ठऱ्ों को जिन्दा रख सकते थे, तब उन्हें वो काम नहीं किया कि आप भी होई करना चाहते हैं क्या है मes नेस इसके वॉलिंटेर से पूछ रहा हूं आप क्या करना चाहते हैं तुरहे बच्चों मैं जाता हूं कि हमारे बच्चे हमें भास नहीं करेंगे क्योंकि मेरे दादा ने पर दादा ने जैसी सुन्दर नदियां मुझे ती वैसी नदियां मैं अगली गन्रेशन को नहीं लेकर जा रहा हूँ लेकिन तुम्हें तुम्हारे बच्छी माप करेंगी क्या बोलो ना भैनी बोलो ना तुम क्या करना चाहते हो यदि आप एनसेस में एज वॉलिंटर अपने टाइन को वॉलंटरली अपने कॉमन फूचर को बहतर बनाने के लिए डेडिकेट करना चाहते हो तो फिर क्या करोगे तुम्हें वैसिस में क्या तुम्हें करना चाहिए आज सबसे बड़ा चैलेंग इस प्लैनेट पर इस नेशन के सामने इस स्टेट के सामने और इस सिटी के सामने क्या है वॉलिंटर अपने चैलेंज और अपनी फ्रेट को पैचानता है कि उसके सामने आज सबसे बड़ा चैलेंज क्या है और उस चैलेंज का रेस्पोंस ढूंता है उस चैलेंज का सॉलुशन ढूंता है एनेसेस के विध्यार्थ क्या आज इस हाउस में यही काम है कि वो अपने कॉमन फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए अपने एको सिस्टम को कैसे बेहतर बना सकते हैं एको सिस्टम एको की हैल्ट और तुमारी हैल्फ तुमारी नदी की हैल्फ और तुमारी हैल्फ तुमारी मिट्टी की हैल्फ और तुमारी हैल्फ इनके रिष्टे तुम जानते हो क्या आपने अपनी हैल्फ को कभी अपनी धर्ति की हैल्फ के साथ जोड़ के देखा क्या आपने अपनी हेल्थ को अपनी नदी के साथ चोड़ के देखा लिया मुझे लगता है मेरी बात आपको समझ में नहीं आ रही है इसलिए आप रस्पॉंड नहीं कर रहे हैं हैं आ रही है तो फिर जबाब क्यों नहीं दे दो अभी कुलबुरू यहां विराजमान है वी सी साथ विराजमान है आप शिंता न करिए जिसको जो दबाब देना है मुझे दीजिए क्योंकि यह मैं यहां परवचिन करने नहीं आया हूं बार्षण देने में नहीं आया हूं मैं पटियाला यूश्टी के विद्यार्थी अपने एनसस में कुछ बुन्यादी काम कर सके कुछ बहटर काम कर सके आपके काम से सीख लेकर हिंदुस्तान की दूसरी यूश्टी भी कुछ काम कर सके वो बात करने आया हूं और दोस्तों मैं बात नहीं करता हूं मैंने में जा अपनी जिन्दगी में काम किया मैं के रह hetि ने ऑफ्त की में आपके साथ्ट आयलोग होना चाहता हूं कि आप पट्याला यूश्टी के अश्टे के विद्यार्थी अपना फ्यूचर प्लैन अपना फ्यूचर एक्षन अपनी फ्यूचर एक्टिविटी सबसे अच्छी क्या मानते हैं मैंने आपको कहा कि इस वक्त इस प्लैनेट पर क्लामिट चेंज और ग्लोबल गॉर्मिंग की थ्रेट है पंजाब को कैंसर का रोगी कहा लग कहलाता है पंजाब की नदियां हिंदुस्तान की नदियों में सबसे ज़्यादा दूसीत है बिमार है जब भारत की नदियां बिमार हों और भारत के लोग नदियों को मा कहते हों तो नभीों का इलाज कराना चाहिए कि नहीं, यदि मा कहते हो, तो नभी के साथ मा जैसा वहवार करना चाहिए कि नहीं, तो फिर कैसे करोगे, यदि आप अपनी नभी के साथ मा जैसा वहवार करना चाहते हो, तो क्या action point बनता है आपका, सबसे पहला action point ये बनता है कि आप जिस घर में रहते हैं उस घर का अच्छा पानी और गंदा पानी दोनों अलग अलग हो गंदे को retreat करें और अच्छे पानी को ठीक से अलग रखके उसको use करें आज हमारा अच्छा पानी गंदे पानी में मिलता जाता है और जिस तरह से दूद की बड़ी हुई मट्की को एक मून चाज का जामन डालने से दही दमा देते हैं वैसे ही भारत के पानी की इस्तिती है अच्छे पानी की नद्यों में हमारे शहरों का गंदा पानी जाके पूरी नदी को गंदा कर देता है जरह मुझे कोई बताएगा कि ये गंदी करने का परचलन भारत में कबसे सुनु हुआ कोई इजार्थी बताएगा कि भारत की नद्यों में पहले हम कुछ भी गंदगी नहीं जाने देते थे ना घर की गंदगी जाने देते थे और ना हमारे सरीर की गंदगी जाने देते ये कब से हमारे सरीर की और घर की गंदगीया नदियों को ढोने का काम दिया है हमने प्यारे बच्चों आप शाहिए नहीं जाने भारत की जान की राजदानी बनारस होता था कि अधिकिंग्डम ऑफ नौलिज बनारस उनिस्तों बद्टिस तक भारत में आजादिक आंदोगन पहुत जोरों से चल रहा था बेटिस पार्लमेंट बाट ड़ी हुई थी तो बेटिस पार्लमेंट ने एक आईसीए सफसर को उसका नाम था होकिंस उसको बनारस में कमिश्ण बनाया और यह कहते भेजा कि यह जो भारत के अंदवनकारी है जरह इंको मज़ा चकाना है अब वो अकेला ऑकिंस भारत के लोगों को कैसे मज़ा चका सकता था उसने क्या काम किया बनारस में आते के सास्थ विदी ने वन मन एक डेट लाइन का जिया प्रिम किया लिए फॉ प्रिम के लिए बनारस शिदी विदी यूटिफिकेंशन अउप रगारट लिए विदी गंगा यह उनीस्तो बट्रिस का जियार है उनीस्तो बट्रिस के लिए इस जियार का इंदग ये हुआ कि अज पूर भारत में सारे सहर ता अल्गरमंट इस्टिशन, मिनिस्पर्पर् इन सर्दारी सुर्साओं को किसे लिए आई बी जियार है वो देगलाइन का जियार है उनकिसरा इन अप्सरों को दिखाने के लिए कि पहले से गल्लापानी आ रहा था लगदी में मैं क्या कर दूं मैं भी ना रहा है नोबडी आज की तब हो कि हमें ग्योग जिमार बट्रा आया तो पंडिक बदन महान मालवे हिंदू विष्विद्याल में बना रहे थे बनारस में उनको पता चला तो वो अपने 5-6 टीचर्स के साथ वोकिंस को मिले गया यह जो आईशियस होता है ना यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही अब मैं क्या ब्राइट कहूं क्या कहूं मेरे पास उसके सुन्दर सब नहीं है चर ये छोड़ देता हूँ उसको वो समझ गया कि पंडित मदर महान बाल में बहुत नाराज है और वो बहुत पावरफुल अथोरिटी थे तो जैसे ही पंडिती एंटर हुए उनके दफ्तर में तो पंड़ती ने कहा Mr. Hawkins you know what is my relation with Ganga तो Hawkins ने कहा है yes sir I know my lord the Ganga is your mother but you tell me what we can do the only way for the beautification of Banala city my government gives the 20 lakh rupees for this so you can decide if you want the beautification of city so the only way पंड़ती बहुत नाराज हुए पंड़ती ने कहा Mr. Hawkins you don't know I never seen the beauty of my mother I always seen the love of my mother मैंने तो अपनी माँ का चेरा कभी सुन्दर्ता की दरस्ती से नहीं देखा मैं तो अपनी माँ को ऐसे देखता हूं कि वो मुझे कैसा प्यार करती है इतने में ही उनके साथ जो दूसरे प्रोफेसर थे उन्होंने काम में भीरी से कहा पंड़ती से पंड़ती ये 20 लाख रुपया आया है इसको लक्चाने दो ना बनारस में लोगों को रोजगान मिल जाएगा लोगों को पैसा मिल जाएगा कुल गुरुजी ये जो हमारा attraction of development है ये जो हमारा attraction of beautification है ये बड़ा दास्ता है ये ही सबसे बड़ी fact है इस modern ecosystem पर हमारे रिष्टे तूट है आज जब आप बनारस जाओगे तो जो नोय का पूल है ना बनारस में उसके थोड़ा उपर की दरफ देखेंगे कि वो तीनों ड्रेन आज भी उसी करें से गंगा में लिए आज आज ही कितने साल होगे इसात्रव साल है ये जो प्रोफेसर्स जहेंके उन्होंने कहा इस पैस इनको तोड़ देंगे तब हम गंगा में से अता देंगे आज तक नियुकि आज भी उस सारे का सारा गंदा पाले वैसी कि वैसे गंगा में जाता है तो ये जो गंगा और ये जो नजिया में इनको जो गंदा करने का चलंग हुआ वो हुमरा ऑपींस का पहला प्रोश का ऌडियों में गंगे की जने लगी मृट तो क्या हम अपने सह्त जाने में घंड़ा पानी जाने से रोक सकते हैंकि क्या हम अपने मुनिस्पल कॉर्परेशन के कविश्णर को और मेर को मिलके कह सकते हैं कि वह तुम हमें यह गंदा पानी हमारी नदी में मिलाकर बीमार कर रहे हो तो तुम्हें फॉसी क्यों नहीं लगनी चाहिए तुम जानते हो आज तक किसी को फाशी नहीं लगी यह हजारों लोगों को बिमार करके मार देते हैं हजारों बिमार होते हैं नद्यों के नद्यों में फैक्ट्री के अफिलेंट्स और मुनिस्पल कॉर्परेशन के गंदे पानी से लेकिन किसी को फाशी नहीं लेगी जबकि इंडियन कॉंस्टिटुशन थैं बहुत कि दियर दियरक्षिन थैंग्ष जी फॉर्टिवल सरकार को डूती बताता है कि ये नदियों को जलस रजनाओं को सुच्छ रखना सरकार का दुम्माने को समाज की जूजी बताता है, समाज की जूजी क्या है दर्जों के लिए, लेकिन हम उन्हों को पालन नहीं करें। क्या पंजाब यूश्टी के विद्यार्थी अपनी प्रकर्थी को समझने और उसको सहजने और सहज ते वे काम करने दूसरों को समझाने, इको सिस्टम को रिवाइब करने का को लिटरेशी प्रोग्राम चला सकती है क्या है ये यूश्टी। विटती सी प्रोग्राम फो ऊिको सिस्टम रिवाइब करें ये शूच प्रोग्रण यींश्टी हाथ ने सकती है क्या है, क्जा कॉछ कऱेज के प्रोग्राम ओफिशर ले सकते है क्या हम हुआरे सहर के पास ढड़ि बैठी है। लोगों को तरियार करेंगे मुनिस्पल कॉर्परेशन की चेयर को जो मेयर होता है उन सब को सब पर दबाब बनाएंगे हैं डोस्तों डेमोक्रेशी में लोग-तंतर में जब तक लोग जगे कुछ काम अच्छा नहीं करवातें तब तक लोग्तंतर, में काम नहीं होते आप सोचेंगे। कि आप 100 को बौक्न दिया है है आपने इसको पावरों कॉर्टावन में दी है ऺज़ित कि हम तुम्हें बहुत इसलिए दे रहेंग sector हमारे हिसमें कानून बनाना हमारे अच्छे काम करना उसके उपर जब हमारा दबाव नहीं रहता तो वो काम नहीं करता इसलिए हमारे कॉलिज के विद्यार्थी नेचर को रिजुनेट करने की समझ और सहजने के एक्शन और दूसरों को समझाने का कुछ प्रोग्रेम बना सकते हैं कि इसके साथ हम ये भी देख सकते हैं कि पंजाब से जो पंजाब में जो कैंसर का मालवा में बहुत देजी से अहला बढ़ रहा है तो क्या हम एक ऐसी खेती को रिप्पंट कर सकते हैं कि जिस खेती में ये कैंसर ना बज ना हो कुछ अलग अलग विविद्ध प्रोग्रेम जहां जो है जिस एरिया में जो कॉलिज है जिस भी एक्ट्रो इकलाजिकल क्लाइमेटिक जोड में जो कॉलिज इस्तित है उस क्लाइमेटिक जोन को रिवाइम करने के लिए एक जैसे प्लाइम बनाने से काम नहीं होगा सबको अपनी अपनी जन्हे जो डाइवर्सिटी है उस डाइवर्सिटी का रस्पेक करके प्लाइट करना पड़ेगा दोस्तों हमने जैसा कहा कि 13,800 इस्ट्रेक्चर्स पढ़ाई है पर कोई भी इस्ट्रेक्चर एक जैसी नहीं है वो सारी के सारी इस्ट्रेक्चर्स वहाँ की लोकल साइट सेलेक्शन से लेकर एच्जिक्यूशन तर हमारी कम्मुनिटी के लोगों ने किया है और जब कम्मुनिटी के लोग डिसीजन मेकिंग प्रॉसिस में इन्वोर्ड होते हैं तब उसकी संस अफ ओनर्सिप और बिलॉविंगनेस बढ़ जाती है और फिर वो उस काम को अपना काम मानके करते हैं तो क्या एनेसेस के विद्यार्पी जो अपने इलाके में काम करना चाहते हैं वो वहां की विसोर्स मैपिंग करके किस तरह के काम अच्छे हो सकते हैं उन लोगों से सीख कर करना चाहिए मम्ता जी के कहने से मत करना है मम्ता जी पढ़्याला में रह जीए वो तुम्हारी अड्मिस्टेशन में मदद कर सकती है तुम्हारी विस्टेशन में मदद कर सकती है पर उस कॉलेज के चेत्र में रीजन में क्या डाइवर्सिटी है वहां के एकोसिस्टम को किस तरह की मदद किया ही है वो तो इनको कह करोगा इनके इन ट्रॉफिसरों को इन शिक्षपों के ऊपर डालेगा कि तुम डिसाइड करो कि कुमारे इलागे में क्या बेस्टम क्यों हो सकती है तो वेकल एक्षपों क्यों तरह को अच्छा होगा मैं उसको रेपों कर सकती है किसी के मन में कोई सवाल हो उससे पूछ देगा तो जरूर पूछिए आप मुझसे पूछ सकते हैं कि आप अपने कॉलिज में अपने जियो कल्चिरल डावर्शिटी का रस्पेक्ट करके किस तरह के काम आप अपने कॉलिज के द्वारा सुरू कर सकते हैं बड़े काम मत हाथ में लेना बड़े कामों से लाग नहीं होता बड़े काम सुब के लिए नहीं होते हो इसलिए हम ऐसा काम चुलें जिससे समाज का भला होता हो आपके NSS के गीत में बहुत अच्छे से लिखा है कि वसुंदरा को पुनर्जीवित करना है आपका NSS आपकी वसुंदरा को रिजुनेट करने का गीत गयता है तो आप अपनी एको सिस्टम को अपनी एकोलोजी को अपनी क्लाइमेट को समझ कर किस तरह की प्रोगेम डिसाइड करेंगे जरा दिमाग लगा कि आपको लगता है मुझे से कुछ पूछना है तो जरूर पुछ लिजे नहीं तो मैं अपनी बात करूँ कि यस उनको पाइद को जड़ा कि अपनी जोन परता जो खत्म हो रही है कि देखिए जब आपकी घंजी पर हडियाली बढ़ती है तो उस हडियाली में कारपन के स्रिक्रेस्टेशन की छंताएं बढ़ जाती है तो जो आपकी ओजोन लेयर को होट करती है नुक्सान करती है वो उसमें वो गती रूप सकती है इसका मतलब आज आपको भारत पूरी पर नहीं बलकि पूरी दुनिया में कारपन को स्रिक्रेस्टेशन करने वाली परिस्टितियां पैदा करनी पड़ेंगी हर्याली बढ़ानी पड़ेंगी और मिल्टी की हेल्ट नजियों की हेल्ट इसको भी हमें ठीक करना पड़ेगा तो आप ओजोन लेयर की बात कर सकते हैं ओजोन लेयर हमसे दूर है हमें पहले यह देखना चाहिए कि हम पंजाब में जहां हमारा कॉलिज है उस कॉलिज के आजपास ऐसा क्या काम करें जिससे अगले बच्चे भी इस काम से सीख ले सकें और जिन लोगों के साथ, जिस समाज को आप अपने गीत में जख्डूरीद करना चाहते हैं, जिस समाज को आप काम के लिए जगाना चाहते हैं, उसको भी ये लगें कि अरे, ये कोलीज चे बंचों ने एक अच्छा काम शुरू किया है, चलो हम भी इनके साथ जूपते हैं, इसलिए अभी ओजोन तुम्हारे से थोड़ा ऊपर है, उसकी चिंता अभी छोड़ दो, अभी तुम कॉलिज में पढ़ रहे हो, लेकिन एक बात ज्याम दखो चिंता में, कि आप वैसा है काम करो जो ओजोन को हट ना करता हो, वो है हर्याली बढ़ाने का, लेकिन तुम अपत कॉलिज का प्लाइनिंग सोचो कि तुम्हारे कॉलिज में एनसस की यूनेट क्या काम करें, हसी का सर, सर हसी काली, सर मैं जोड़े तो एक उस्टन पुछना जाओना, जैमें के तुसी सर सानू एक मौटी वेट खीकता जी सारे, मतलम किद्दा आसी इंवर्मेंट नों सेफ क कर सकते हैं, पर सर, दिकते हैं या असी थोड़े तो मौटीवेट होके, जोड़ों सर, इसी ग्राउंड लेवल पे इन्हों इंप्लीमेंट करांगे जाके, ता सर, असी पहले पॉइंट पे ही जाके फेल हो जाने हैं, जितना सर, तो इसी म्यूसिपल कार्पोरेशन दी, एक सारा पैसा, वो जेड़ा साथा सीवरे ट्रीडमेंट प्लांट सर, लाए हुए नहीं, सारे सहरा के बिचे, पर अंतु सर, जोड़ों सी लोगतानों अवेर कर दे हैं, के तुसी इतना सीवरे था क्नाइक्शन दाओ, जहां सर, असी आता पानी या बेस्ट वो सार सीवरे दे पाने या, ता सर, फिरो जड़ी गवर्मेंट दी एक जुम्मेवरी है जी, ते सर, वो क्यों नहीं जबा रहे, मतलब सर, वो कि इस कैसी की कर सकते हैं, देखो, अभी गवर्मेंट तो नहीं निभा रहे गे अपनी जुम्मेदारी, तभी तो हम चिंता के लिए बैठ है, इस कि हम फेलना हों अपने काम में, जो तुमने जहां से तुमने अपना सवाल सुलू किया, वहां से मैं तुम्हारा जवाद देना चाहता हूं, हम समाजिक कारित्रता, हम NSSK वालिंजियर, जिस समाज के लिए काम करना चाहते हैं, उस काम को हम फिल्ड में जाते जाते, क्यों से फिल्ड रहे हैं, उसका एक बड़ा विजन है, कि हम लोगों को अपने समाज की भी समज नहीं है, हमारे समाज में पास तरह के लोग होते हैं, पास तरह के एंशा 성ा करने से डाल करने वालों की टांग पुड़के खीशना बहुत अच्छे से जाँते हैं, लेकिंक बिएस यहां देल की तयाप पराज वहां रवाई सारी राथ देया रीड़ी एक्सपर्ट अपनी पावर ब्रॉक्री यह सता की दलाद के माहिर होते हैं नब्वे परसेंट लोग आज भी भारत के समाज में ऐसे हैं जो किसी का बुरा नहीं करते और ना बुरा सोचते और ना बुरे प्राम में सामिल होना चाते कि लेकिन यह तब यह किसी का अच्छा भी नहीं करते हैं कि समझने आई बार तो ये कौन लोग है उनको तुम्हारी जरूरत है इन 90 पतिसत लोगों को तुम्हारी जरूरत है उनके अंदर एक confidence उनके अंदर एक love and respect और उनके अंदर करने की दोड़त है किसी लिए एनसेस के वॉलिंजेस का रोग फुरू होता है कि यह जो 90 प्रसंट लोग है इन में जब यह confidence आएगा कि यह बच्चा कॉलिज से आया है हमारे लिए कुछ अच्छा करना चाहता है तो वो आपके साथ जूट जाएंगे इस नहीं तो आप कितने भी धुरंदर हों आप उनके लिए शपल नहीं हो सकते हैं जब तक उनको विश्वास तुमारे उपर नहीं होगा तक तक तुम सफल नहीं हो सकते तो देखो एक तो हुआ लगे कि 4 परसंट प्रचनिष्ट और 90% है सचर्जब लोग अच्छे लोग और इस काम करने के लिए तैयाल करते एक है तोट तो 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 तुम यह जो फोर परसंट है मोटिवेटर अप दिस सेविल सोसाइटी इसमें वालिटर और प्रोग्राम ऑफिसर यदि अपने को सामिल करता है तो फिर समाज में पॉजिटिव फोर्सिज एक्टिव होते हैं और यह जो पॉजिटिव फोर्सिज हैं यह फिर काम को आगे बढ़ाते हैं तो देखो एक परसंट चार परसंट और चार परसंट अभी किता बचा एक परसंट है यह जो एक परसंट था यह पुराने जमाने में गुरू होता था गुरू कि यह चारों का चरित्र जानता था और यह जब भी कोई अच्छा काम करता था तो सबसे पहले 4% लोगों को बलाता था तो मैं तुमें इता कहना चाहता हूँ कि गाउं का यह सहर का जो positive force है जिस दिन आपको बुलाने लगेगा जिस दिन आपके साथ बैठ के बात करने लगेगा उस दिन उस गाउं में या उस सहर में अच्छा काम सुरू हो सकता है अन्यता तो आप जाईए बस बरके जाईए वहाँ दिन बिताईए और वापस आजाईए कुछ नहीं होने वाला आप रियली करना चाहते हैं तो फिर आपको लोगों को उनके साथ सच्छे बंच से जुनता हूँ है अलो सुर्ट मेरा क्वेशन है कि जैसे गौर्मेंट की बहुत सारी पॉलिसीज हैं ग्लोबल वार्मिन को करने के लिए या कार्बन अमिशन्स को करने के लिए उससे हटके हम एनेसेस अपनी तरफ से ग्राउंड लेवल पे क्या कर सकते हैं कि हम ग्रीन हाउस गैसिस की जो कंसेंट्रेशन सबसे पहले अपना लाइफ स्टाइल प्रो नेचर बनाना पड़ेगा तो फर्स्ट एंड्री पॉलिंट इन योर लाइफ स्टाइल सटिंड जिस एरिया में तुम्हारा कॉलिज है काम करना चाहता है उस इलाके को समझना पड़ेगा कि उस इलाकी की नीड क्या है साइष मीच क्या है समाज हम से क्या पेक्शा रखता है समाज हम से क्या चाहता तो आपग समाज के साथ कटके अपने काम का अपनी एक्टिविटी को डिसाइड करें राजेंद्र सिंग से एक्टिविटी मत पूछिये वह एक दिन के लिए पंजाब आया है राजेंद्र सिंग को कोई डाइट नहीं कि वह पट्याला कॉलिज के विद्याट्यों को उनकी अक्टिविटी बताए राजेंद्र सिंग केवल आपके सामने चाक्टर ओपन कर सकता है कि इसमें से आपको चुनना कि आपको क्या करना और तो अपनी सिविल सोसाइटी में जाइए उनके साथ बैठीए और उसमें बूढ़े जवान महिलाएं सब तरह के लोगों उनके साथ डिसकुसन करिए उसमें से आप अपनी एक्टिविटी चूज करिए थैंक इस अ याइस